नमस्कार दोस्तों, Nishu kitchen & home में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल नए स्टाइल से बूंदी वाली कढ़ी, बिल्कुल मटर वाले तरीके के साथ। अगर आपने एक बार इसे बना लिया तो इसे बार बार बना के ज़रूर खाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं बूंदी वाली कढ़ी बनाना। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं चार टेबल स्पून के करीब बेसन। मैं यहाँ पे चार लोगों के लिए ले रही, बना रही हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे चार टेबल स्पून बेसन का यूज़ किया है। आप जितना लोगों के बनाना उसी हिसाब से आप बना सकते हैं। तो अब हम ये इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून के करीब नमक और यहीं पर अब हम ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें पानी डाल के इसका हम पतला सा पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो हमें पानी बस थोड़ा सा ही डालना है, अगर एक ही बार में हम ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसमें लंग्स बन जाएँगे। तो देखिए हमने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया और इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं ताकि हमारी बूंदी फूली फूली बने। तो हमारा 10 मिनट हो गया है और गैस पे मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए बिठा दिया था, तो हमारा कढ़ाई बिल्कुल गर्म हो गया है। तो अब हम छनौटे के ऊपर बेसन डाल के चम्मच से इसे हल्का हल्का दबाते हुए तलेंगे। तो देखिए हमारा कितना अच्छा बूंदी बिल्कुल फूला फूला बन रहा है। तो इसी तरह से हमें सारे बेसन की बूंदियाँ बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे बना लिए हैं बूंदी और इधर मैंने तो अब हम कढ़ी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी दही और अब हम इसमें ऐड करेंगे चार टेबल स्पून के करीब बेसन। तो मैं एक कटोरी के हिसाब से यहाँ पे चार टेबल स्पून बेसन का यूज़ कर रही हूँ। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स मिक्स करते हुए इसका हम स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। इसमें हमें पानी का ऐड नहीं करना है अभी, क्योंकि दही में पानी होता है, इसी से हमारा पेस्ट बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो देखिए हमारा स्मूथ पेस्ट बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसका हम पतला घोल तैयार कर लेते हैं। तो अभी मैं इसमें पानी कम ही ऐड कर रही हूँ। जब मैं इसे कढ़ाई में ऐड करूँगी तो फिर इसमें हम और पानी का यूज करेंगे। तो मैंने जिस कढ़ाई में बूंदी को तला था उसी में से मैंने ऑयल निकाल दिया है और इसमें अब हम डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और अब हम यहाँ पे डालेंगे थोड़े से मेथी के दाने। और हमारा ये थोड़ा सा चटक गया। अब हमने जो बेसन और दही का घोल बनाया था उसको हम इसमें ऐड कर रहे हैं और इसी टाइम हम इसमें ऐड करेंगे दो कप के करीब पानी।
आप अपने हिसाब से पानी डाल लीजिए कि आपको कढ़ी कितना गाढ़ा रखना है या पतला रखना है। तो मैं यहाँ पे कढ़ी को गाढ़ा रखने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे दो कप पानी का यूज़ किया है। तो इसे हम दस मिनट तक चलाते रहेंगे लो फ्लेम पर। तो देखिए हमें कढ़ी को पकाते हुए दस मिनट हो गया है और हमारी कढ़ी में से उबाल आने लगा है। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। तो अब हम इस यहीं पर इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो हमने नमक पहले नहीं डाला था, उबाल आने के बाद मैं इसमें नमक यूज़ करती हूँ। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यहीं पर हम ऐड करेंगे जो हमने बूंदी बनाया था। और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हैं। इसे हमें पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर और पकाना है। तो हमें बूंदी वाले कढ़ी को पकाते हुए पाँच मिनट हो गया है। और देखिए हमारा कढ़ी कितना अच्छा बिल्कुल पक गया है। देखिए कितना अच्छा इसमें से उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो इसके फ्लेम को हम कर देते हैं लो और दूसरी तरफ़ हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक पैन, इसमें मैंने डाला है बटर। तो हमारा बटर मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे चार सूखी लाल मिर्च और लाल मिर्च को हम पका लेते हैं। और यहीं पर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टेबल स्पून के करीब जीरा। और यहीं पे मैं इसमें ऐड करूँगी कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और अब हम इसे कढ़ाई में ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा बूंदी वाला कढ़ी बटर वाले तड़के के साथ बिल्कुल तैयार हो गया है।